Hello students, welcome back to Prabha classes. I hope you are all well. आज का हमारा लेक्चर इंग्लिश ग्रामर का है, जिसमें हम use of articles देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आर्टिकल को समझने से पहले हमें ये जानना होगा कि आर्टिकल होते क्या हैं। तो आर्टिकल क्या होते हैं? आर्टिकल क्या है? एक वर्ड है। आर्टिकल एक वर्ड है जो मॉडिफाई करता है या फिर डिस्क्राइब करता है किसे? नाउन को। ठीक है, it is use before the noun. ये नाउन से पहले ही यूज किए जाते हैं। और क्यों यूज किए जाते हैं? टू शो समथिंग कि जिस नाउन के लिए ये वर्ड यूज हो रहा है वो स्पेसिफिक है या फिर नहीं। So in a way article can also be described as a type of adjective. अगर हम कहें तो जो आर्टिकल होते हैं हमारे, वो एक तरह के एडजेक्टिव होते हैं। एडजेक्टिव क्या होते हैं? जो आपकी नाउन और प्रोनाउन को की विशेषता बताते हैं, ठीक है, यानी कि संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताते हैं उन्हें आपके विशेषण कहते हैं, हिंदी में उसको एडजेक्टिव कहते हैं। तो एक तरह के क्या है, ये एडजेक्टिव हैं। अब अगर हम बात करें इनके टाइप्स की, तो आर्टिकल टू टाइप्स के होते हैं। The first is indefinite article and the second is definite article. Indefinite article होते हैं आपके ए और एन, और आपके डेफिनेट आर्टिकल होता है the. The first article is definite article. Definite article क्या होते हैं? जब किसी चीज के बारे में वो क्या करते हैं, क्लियर, एक्सट्रैक्ट और ऑब्वियस, यानी कि साफ, स्पष्ट और प्रत्यक्ष कोई चीज दर, बात दर्शाते हैं तो वो कहलाए जाते हैं आपके डेफिनेट आर्टिकल। अगर हम डेफिनेट आर्टिकल की बात करें तो ये यूज किए जाते हैं in relation to a particular thing और पर्सन, किसी थिंग, वस्तु या व्यक्ति के पर्टिकुलर रिलेशन के बारे में। अगर हम बात करें डेफिनेट आर्टिकल की, तो जैसे हमने बताया था आपको, the is a definite article जो कि यूज किया जाता है, रेफर करता है यानी कि पर्टिकुलर नाउन्स के, और आइडेंटिफाई करता है विच आर नोन, यानी कि ये जो हमारा डेफिनेट आर्टिकल है द, ये किसी पर्टिकुलर नाउन को स्पेसिफाई करने के लिए यूज किया जाता है, यानी कि जो नाउन जिसके आगे द लग रहा है वो स्पेसिफिक है, यानी कि एक विशेष कोई चीज है, जर्नल चीज नहीं है, स्पेसिफिक है। तो speaker talking about particular thing, यानी कि किसी पर्टिकुलर विशेष वस्तु के बारे में बता रहा है जो आपका स्पीकर है, इसलिए वहां पे उस नाउन से पहले, उस पर्सन से पहले, उस थिंग से पहले द का वर्ड यूज हो रहा है। तो फॉर एग्जाम्पल The cat sat on the couch. यहाँ पर जो कैट है, बिल्ली है, वो कहाँ पर बैठी हुई है? सोफे पर। अब यहाँ पे इस जो कैट से पहले the use हुआ है, ये क्यों हुआ है? क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर किसी कैट के बारे में बता रहा है जो उसके सामने है, यानी कि उसे पता है कि कौन सी कैट है। तो वो जो कैट के बारे में बता रहा है वो स्पेसिफिक कोई पर्टिकुलर एक कैट है जो उसके घर, उसके सामने बैठी हुई है सोफे पर। तो वो कह रहा है the cat sat on the couch, यानी कि जो बिल्ली है वो सोफे पर बैठी। Next, the dog attacks me and run away. यहाँ पर डॉग से पहले the word use हुआ है, यानी कि the article use हुआ है। क्यों? क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर डॉग के बारे में बता रहा है, किसी एक डॉग के बारे में बता रहा है जिसने उस पर अटैक किया और अटैक करके वो भाग गया। तो इसलिए यहाँ पर आपका डेफिनेट आर्टिकल the का यूज हुआ है। तो I hope ये क्लियर होगा कि जब किसी स्पेसिफिक चीज को और स्पेसिफाई करके बताया जाता है, यानी जब किसी चीज़ को स्पेसिफाई करके बताया जाता है कि यही वो चीज़ है, तो उससे पहले हम क्या यूज़ करेंगे, जो आपका डेफिनेट आर्टिकल है द, उसका यूज़ करेंगे। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं तो एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं। I will pick you up at the airport. अब यहाँ पे जो एयरपोर्ट है वो पर्टिकुलर कोई एयरपोर्ट है जिसे जो स्पीकर है वो जानता है और वो कह रहा है किसी दूसरे पर्सन से कि मैं तुम्हें पिक कर लूंगा एयरपोर्ट से। पर्टिकुलर जिस एयरपोर्ट पे ये जो ये पर्सन है जिसको वो पिक करने के लिए कह रहा है, जिस एयरपोर्ट पे वो आ रहा है उस एयरपोर्ट से वो उसे पिक करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे जो ये वाला एयरपोर्ट है ये क्या है, आपका फिक्स है। Next, we spent all day at the beach. अब यहाँ पे कह रहा है कि मैंने सारा दिन बीच पर स्पेंड किया, यानी कि पर्टिकुलर किसी एक बीच की ये बात कर रहा है जिसके किनारे बैठ के इसने सारा अपना दिन स्पेंड किया। ऐसा तो नहीं है कि ये एक यहाँ पे इस एरिया में है, एक ही दूसरे एरिया में है, इस तरह से तो ये कह नहीं रहा होगा। पर्टिकुलर किसी इस भी एक बीच के बारे में ही बता रहा है। तो यहाँ पे क्या है, पर्टिकुलर किसी एक बीच के बारे में बता रहा है, इसलिए इससे पहले द का वर्ड यूज हुआ है। Next, let us go to the movie this evening. अब यहाँ पर जो इस मूवी से पहले जो the use हुआ है ये इसलिए हुआ है, ये पर्टिकुलर किसी एक मूवी के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि जो स्पीकर है वो किसी एक मूवी को बता रहा है कि हम चलते हैं मूवी देखने आज शाम को, तो इसलिए यहाँ पर मूवी से पहले द का वर्ड यूज हुआ है। Next, I have to go to the bank and get some euros, यानी कि मुझे जाना है bank, I have to go bank, मुझे बैंक जाना पड़ेगा कुछ यूरोज यहाँ पे मनी हम ले सकते हैं कि कुछ मनी लेने के लिए। तो वो जो बैंक है, जिस बैंक में उसे जाना है वो डेफिनेट बैंक है, यानी कि ये स्पेसिफिक बैंक है, इसलिए उससे पहले द का वर्ड यूज हुआ है। Next, I really enjoy the book I have just finished reading. अब यहाँ पे जो बुक वर्ड बुक है हमारा, इससे पहले दा यूज हुआ है क्योंकि किसी पर्टिकुलर एक विशेष बुक की बात कर रहा है जो इसने पढ़ी, एंजॉय की और उसको फिनिश कर दिया पढ़ के। नेक्स्ट आपका do you like the other kids in your class. यहाँ पे ये कह रहा है कि क्या तुम्हें अन्य जो बच्चे हैं इन your class, आपकी क्लास के जो अदर बच्चे हैं, क्या आपको वो पसंद है, क्या आप उन्हें पसंद करते हो। तो यहाँ पे जो अदर किड्स हैं वो स्पेसिफिक एक ही क्लास के स्टूडेंट्स हैं, एक ही क्लास के बच्चे हैं, इसलिए अदर किड्स से पहले दा का वर्ड यूज हुआ है। पर्टिकुलर ऐसा नहीं है कि बहुत सारा एक एरिया है, वहाँ के एरिया में काफ़ी सारे मतलब स्कूल है मान लीजिए, क्लासरूम है, अलग-अलग क्लासरूम है, अगर म-, जो किड्स हैं उन अगर वो स्पेसिफिक नहीं होते, किसी पर्टिकुलर एक क्लास के नहीं होते, तो उससे पहले हम दा का वर्ड यूज, दा का यूज नहीं करते। तो इसलिए यहाँ पे अदर किड्स से पहले दा का यूज हुआ है, इसलिए यानी कि स्पेसिफिक किसी या एक पर्टिकुलर क्लास के बारे में ये बात कर रहा है। नेक्स्ट आपका इंडेफिनिट आर्टिकल। इंडेफिनिट आर्टिकल क्या होते हैं? इसका मतलब होता है कि which is not clear, obvious और एक्सट्रैक्ट, यानी कि हमने जब डायरेक्ट आर्टिकल देखा था उसमें था कि जो भी क्लियर, ऑब्वियस, एक्सट्रैक्ट होती है कोई चीज़, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, डेफिनेट आर्टिकल। लेकिन यहाँ पे not, not clear, obvious and abstract. They are called definite because identify to the thing of the person being spoken about the left unclear and undefinite. यहाँ पे ये कह रहा है कि यहाँ पे जो नाउन है, जिस नाउन के बारे में बताया जा रहा है, यानी कि जिस नाउन से पहले इंडेफिनिट आर्टिकल यूज किया जा रहा है, वो अनक्लियर है और अनडिफाइंड है। ठीक है, तो definite article indicate the noun is not someone और समथिंग इन पर्टिकुलर। यहाँ पे जो आपका इंडेफिनिट आर्टिकल है वो कहता है कि जिस नाउन के बारे में वो बता रहा है वो ना तो मतलब is not someone और समथिंग इन पर्टिकुलर, वो विशेष नहीं है, ठीक है, स्पेसिफिक एक नहीं है, वो जर्नल वे में वर्ड यूज कर रहा है। तो स्पीकर जो है बात कर रहा है एनीवन, किसी भी, अम, टाइप की वस्तु की। तो यहाँ पे इंडेट-, जो आपका इंडेफिनिट आर्टिकल है वो ए और एन यूज होगा। For example, do you have a pencil, यहाँ पर ये कह रहा है कि क्या तुम्हारे पास पेंसिल है, ठीक है। यहाँ पे ये जो पेंसिल आपका नाउन है, यहाँ पे ये पेंसिल पर्टिकुलर कोई एक पेंसिल नहीं कह रहा है, वो ये नहीं कह रहा है कि क्या तुम्हारे पास वही पेंसिल है, ये ऐसे नहीं कह रहा है। वो कह रहा है कि कोई से भी हो तुम्हारे पास, तो do you have a pencil, क्या तुम्हारे पास पेंसिल है। तो यहाँ पे इसने जो, जो पेंसिल से पहले ए वर्ड यूज करा है तो वो आपका सिर्फ एक पेंसिल के बारे में नहीं कह रहा, वो इनडेफ मतलब है, इनडेफिनिट है, उसे पता नहीं है, वो किसी पर्टिकुलर एक पेंसिल की तरफ इंडिकेट करके हुए नहीं कह रहा है। वो ये कह रहा है अगर तुम्हारे पास पेंसिल हो, कोई सी भी हो चाहे तो मुझे दे दो। I do you have a pencil. Next, I want to have an apple.
इसमें क्या कह रहा है, यहाँ पे ये जो एप्पल यूज़ किया गया है, यहाँ पे किसी एक टोकरी में रखा हुआ ये नहीं है कि वो इंडिकेट करके कह रहा है कि मुझे ये वाला ही एप्पल चाहिए, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। ये कह रहा है I want to have an apple, ठीक है। तो यहाँ पे जो एप्पल की बात कर रहा है, ये जर्नल में मान लीजिए एप्पल काफ़ी सारे एप्पल हैं तो पर्टिकुलर किसी भी एप्पल की ये बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या स्पेसिफिक एप्पल नहीं है यहाँ पर।
देखिए, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि आर्टिकल जो होते हैं हमारे टू टाइप्स के होते हैं, इंडेफिनिट आर्टिकल और आपके डेफिनेट आर्टिकल। डेफिनेट आर्टिकल वो होते हैं जो स्पेसिफिक करते हैं किसी चीज़ को, यानी कि किसी नाउन्स को जो स्पेसिफिक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। और इंडेफिनिट आर्टिकल वो होते हैं जो जर्नल वे में यूज़ होते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर एक एप्पल रखा है, अच्छा एप्पल नहीं बना है, ठीक है, फिर भी क्या है ये एप्पल है, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर एप्पल रखा हुआ है, तो आप क्या कहेंगे, अगर कहेंगे I want, अब आप क्या कह रहे हैं, ये एक ही एप्पल है, ठीक है। अब इस एप्पल के लिए अगर आप कहेंगे I want the Apple, ठीक है, तो यहाँ पे इससे पहले आप क्या यूज करेंगे, द, यानी कि डेफिनेट स्पेसिफिक है, यानी कि डेफिनेट कर रहा है कि आपको यही, आपको पता है कि सामने ये एप्पल रखा है और आपको ये एप्पल चाहिए, तो I want, I want the apple, ठीक है। तो अब यूज करेंगे इससे पहले द का। वहीं पर अगर कई सारे आपके एप्पल्स रखे हुए हैं और आपका अगर मन कर रहा है एप्पल खाने का, तो आप वहां पे क्या कहेंगे, I want an Apple, कि आपको एप्पल चाहिए। तो जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे फिक्स नहीं होता आप किस एक चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपका इंडेफिनिट आर्टिकल यूज़ होता है, और जहाँ पे चीज़ स्पेसिफिक होती है वहाँ पे आपका डेफिनेट आर्टिकल यूज़ होता है, यानी कि डेफिनेट आर्टिकल में आपका the use होता है और इंडेफिनिट आर्टिकल में आपका ए एन यूज़ होता है। और ए और एन हम आपने वोवल्स वगैरह पढ़े ही होंगे, उसके अकॉर्डिंग हम यूज़ करते हैं। और कुछ आपके जो वॉइस होती है, कुछ वॉइस का भी होता है कि जिसमें आपके वोवल्स की वॉइस आती है, तो उस वो भी आपके वोवल्स में ही आपका आते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर हम एन का यूज़ करते हैं।
अब हम देखते हैं कि कहाँ हमें आर्टिकल यूज़ नहीं करना है। तो when you talk about things in general, जब आप जर्नल वे में किसी वस्तु के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे आप क्या आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं। जैसे I like birds, मुझे पक्षी पसंद है, तो मैं जर्नल वे में कह रही हूँ, ऐसा नहीं है मैं पर्टिकुलर स्पेसिफाई करके कह रही हूँ। नेक्स्ट आपका when talking about plural count, जब आप प्लूरल काउंट्स नाउन जो है वो काउंट करते हैं, जैसे डॉग्स मेक ग्रेट पेट, यानी कि जो कुत्ते होते हैं वो बहुत अच्छे पालतू माने जाते हैं। तो यहाँ पे जो डॉग्स हैं वो जर्नल वे में यूज़ किया गया है और प्लूरल यूज़ किया गया है, ये भी देखिएगा, खाली डॉग नहीं है, ठीक है। अगर खाली डॉग होता तो वहाँ पर जर्नल वे में वैसे अगर यूज़ हुआ होता हमारा तो वहाँ पे ए का हम यूज़ कर सकते थे।
ठीक है, जनरल वे में यूज करने के लिए, लेकिन यहाँ पे प्लूरल है इसलिए हम यहाँ पर खाली डॉग्स यूज कर रहे हैं। Next, when talking about non count wine, जहाँ पे हम ऐसी नाउन यूज करते हैं जिसको हम काउंट नहीं कर सकते, जैसे म्यूजिक, आई लव म्यूजिक, मुझे संगीत पसंद है, तो इसमें अगर हम संगीत की बात करें तो संगीत को काउंट नहीं किया जा सकता, इसलिए इसके पहले कोई हम आर्टिकल यूज नहीं करेंगे। नेक्स्ट आपका when talk about specific days, holidays, geography, companies और लैंग्वेजेस, तो इनसे पहले भी आर्टिकल यूज नहीं होता है। जैसे I have bought candles for Diwali, तो यहाँ पे क्या है, हॉलीडे, दिवाली, इसलिए यहाँ पर जो है आपका आर्टिकल यूज नहीं हुआ है। Next, when talking about geography, जब हम किसी ज्योग्राफी की बारे में बात करें, जैसे कि कंट्रीज हैं, ठीक है, कंट्री के नेम है, स्टेट है, सिटी है, टाउन है, ठीक है, कॉन्टिनेंट्स हैं, सिंगल लेक्स है, सिंगल माउंटेन्स हैं, ठीक है, तो इनके नाम से पहले भी हम आर्टिकल यूज नहीं करते हैं। ऐसे आई लिव इन कनाडा, ये मैं कनाडा में रहती हूँ या रहता हूँ, तो यहाँ पे जो कनाडा है वो कंट्री का नेम है, इसलिए इससे पहले कोई आर्टिकल यूज नहीं होगा। यानी कि जब भी हम ज्योग्राफी यानी कि कंट्री के नाम, स्टेट का नाम, सिटी का नाम, टाउन का नाम, कॉन्टिनेंट का नाम, सिंगल लेक्स का नाम, सिंगल माउंटेन्स का नाम अगर हम यूज करते हैं तो वहाँ पे हम आर्टिकल यूज नहीं करते हैं। तो ये था हमारा आज का video article related. I hope के समझ में आए होंगे आपको आर्टिकल। तो thanks for watching, please like, share and subscribe. Take care, bye bye.